अच्छी बॉडी बनाने के लिए कितना प्रोटीन हर दिन खाना चाहिए? बहुत सारे लोगों के इस तरह के मेल मुझे आ रहे हैं कि हमें अच्छी बॉडी बनानी है, अच्छा जो है फिज़ीक रखना है, तो हमें कितना प्रोटीन पर डे लेना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपकी अपनी dietitian and master of pharmacy Lakshmi Yadav और आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत। अगर अभी तक आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और शेयर करें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ। सबसे पहले देखते हैं कि हमें रेगुलर हमारी रूटीन लाइफ में कितना प्रोटीन लेना चाहिए। जी हाँ, आप चलते हैं, आप पानी पीते हैं, आप उठते हैं, आप आपके पैर हाथ को ऊपर नीचे करते हैं, आपको ये सारी एक्टिविटी करने के लिए प्रोटीन की ज़रूरत होती है और ये प्रोटीन आपको आपकी डाइट से मिलता है जो आपको डेली बेसिस पे लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक बहुत ज़रूरी बात मैं आप सबको बताना चाहूँगी, वो है जब आपकी उम्र 30 साल से ऊपर हो जाती है, जी हाँ, 30 साल के बाद आपको हर दिन प्रोटीन की रिक्वायरमेंट बढ़ानी पड़ती है आपके वज़न के अकॉर्डिंग। जी हाँ, जितना आपका वज़न होता है उतने ग्राम आपको प्रोटीन लेने की ज़रूरत होती है, क्योंकि आपकी बॉडी में से फैट मास जो है वो बढ़ने लगता है और लीन मास जो है वो धीरे धीरे उम्र के साथ कम होने लगता है। और ये जो उम्र के साथ कम होने की दर है ये हर साल पाँच परसेंट करके कम होती जाती है। मतलब अगर आप थर्टी वन के हैं तो आपकी बॉडी में लीन मास का परसेंटेज अब तक फाइव परसेंट कम हो चुका है, जितना कि आप जब तीस साल के थे तब था। एक नॉर्मल इंसान को हर दिन अपने वेट के अकॉर्डिंग प्रोटीन लेना चाहिए। जी हाँ, वन ग्राम पर केजी बॉडी वेट। अगर आपका वेट 62 केजी का है तो आपको एक दिन में 62 ग्राम ऑफ प्रोटीन ज़रूर शामिल करना चाहिए ताकि आपकी मसल्स को स्ट्रेंथ मिल सके, आप नॉर्मल जो एक्टिविटी कर रहे हैं उसमें आपको थकान महसूस ना हो और आप फ्रीली आपका काम कर सकें और आपकी मसल्स को इतना प्रोटीन मिले कि वो टिश्यू रीजनरेशन का भी काम कर सके। अगर जिम जाते हैं, अगर आप हार्ड कोर एक्सरसाइजेस करते हैं, एथलीट है, साइकिलिंग करते हैं, एरोबिक्स करते हैं, इस तरह की फिज़िकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं तो आपके शरीर में प्रोटीन का इंटेक और बढ़ जाता है और इस वक्त में आपको जो प्रोटीन लगता है वो है वन से लेकर के 1.8 ग्राम पर केजी बॉडी वेट। जी हाँ, क्योंकि प्रोटीन ही आपकी मसल्स को रिपेयर करता है और आपको स्टैमिना देता है कि आप इस तरह की फिज़िकल एक्टिविटी में इन्वॉल्व हो सकें।
अब देखते हैं प्रोटीन के सोर्सेज। जी हाँ, सबसे पहला प्रोटीन पाउडर। जितने भी लोग जिम जाते हैं आजकल प्रोटीन पाउडर का इस्तेमाल बहुत करते हैं, यूज़ बहुत करते हैं। एक जो स्पून है उससे आपको करीब थर्टी ग्राम प्रोटीन मिल जाता है, जो आपके लिए बहुत है। एक बात आप सबको हमेशा याद रखनी है, प्रोटीन की जो क्वांटिटी है वो एक बार में आपको सिर्फ थर्टी ग्राम ही लेनी है, इससे ज़्यादा आपकी बॉडी एब्जॉर्ब नहीं कर पाएगी और आपको इनडाइजेशन और पेट में दर्द जैसी शिकायत होने लगेगी। इसके अलावा जो नेचुरल सोर्स हैं प्रोटीन के वो हैं एग, सोयाबीन, मिल्क, सभी तरह की दालें, ये सब आप आपकी डाइट में रेगुलरली लेते हैं। इसके लिए आपको ये बात याद रखनी है कि आपको कार्बोहाइड्रेट का कंजप्शन जो है सिर्फ 50% रखना है और ज़्यादा से ज़्यादा इंटेक प्रोटीन का करना है। कोशिश आप ये कर सकते हैं कि आप हर मील में प्रोटीन ऐड करें, आपके नाश्ते में मिल्क को ऐड करें। मिल्क आप ले सकते हैं, आप कितना भी लेना चाहें, क्योंकि मिल्क आसानी से पिया जा सकता है। इसके अलावा दोपहर के लंच में मिक्स दालें बनवाएं, राजमा, छोले, चने की दाल, इन सारी दालों को मिक्स करके मिक्स दालें बनवाएं। इसके अलावा शाम को है आपका टाइम इवनिंग स्नैक्स का, उसमें आप भुने हुए चने ले सकते हैं, ड्राई फ्रूट्स ले सकते हैं, बॉइल्ड एग ले सकते हैं अगर आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो। रात के वक्त में आप सोया चक्स ले सकते हैं, सोयाबीन की दाल ले सकते हैं, किनोवा ले सकते हैं, दलिया ले सकते हैं, चिकन ले सकते हैं, एग ले सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप आपकी डाइट में ऐड कर सकते हैं। सोर्स कोई भी हो, वेजिटेरियन, नॉन वेजिटेरियन या फिर प्रोटीन पाउडर, आपको आपकी डाइट में आपके वेट के बराबर का प्रोटीन रेगुलरली ऐड ज़रूर करना है। ये रहा आज का वीडियो। आई होप आप सबको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। Please share this video as much as you can. Stay fit, stay healthy. Please subscribe our channel. Bye bye.